हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई ओफिशिल यूटूब चैनल प्रेशांच त्रुएदी टुटोरियल्स देखें, बहुत दिन से ये एक नोटिस आप देख रहा होंगे बहुत सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर कही जिगए सर्कुलेट हो रहा है कि RRB JEE का एक्जाम डेट 27 मही 2019 को अनाउंस कर दिया गया मतलब कि 27 मही 2019 से RRB JEE का एक्जाम आपका स्टार्ट हो जाएगा पहली चीज तो आपको ये बता जाते हैं, ये सब जगए जहां पर भी सर्कुलेट हो रहा है ये फेक है, ऐसा कोई information किसी भी official RRB की website पर नहीं आया है RRB की जो भी official website है आप उन पर चेक कर सकते हैं, किसी भी website पर ऐसा कोई notification अप्लोड नहीं किया गया है तो ये एकदम पूरी तरह से 100% fake है, बहुत से बच्चे बार पर message करके पूछ रहे हैं, कि सर बता दीजिए, कहीं से पता नहीं चल रहा है तो ये 100% fake है, आप किसी पर भी इस तरह से भरोसा मत करिए आप सीधे सीधे official website खोलिए, जो भी RRB की, RRB चंडीगर खोल लिजे, RRB भोपाल खोल लिजे, कोई भी आप चेक कर लिजे आपको वहाँ पर latest notice date wise मिल जाएगा इसके लावा दूसरा notice, आज की date में upload किया गया है, RRB चंडीगर की website पर वो ये किया गया है कि जो आपका ministerial की post है, उसमें दो vacancies cancel कर दी गई है और वो कौन-कौन सी vacancies हैं, आप यहाँ पर देख लीजे, आपके सामने screen पर आ रहा है और आप अगर चेक करना चाहें, तो आप RRB चंडीगर की website पर जा करके check कर सकते है देखिए, यहाँ पर लिखा गया है, in view of the change of work pattern in diesel locomotive works, DLW, 180C, the following notified vacancies of DLW are treated as withdrawn पहली है, staff and welfare inspector, दूसरी है junior translator हिंदी, एक एक vacancies जो withdrawn करी गई है, एक तरह से cancel कर दी गई है, यह दो vacancies है और 12 April 2019, यानि कि आज की date पर यह RRB चंडीगर की website पर notice upload किया गया, आप चेक कर सकते हैं और उसके साथ साथ यहाँ पर लिखा गया है, the candidates who have applied for DLW in the above categories are allowed to modify their RRB, oblique railway, oblique PUs and category options, allowed to modify till 30 April 2019 यानि कि 30 April 2019 तक वो modify कर सकते हैं, अगर आपने इस post apply किया है तो इसके लाबा बोला गया है not to be charged any fees for modifying the online application form और इसके लिए आप से कोई fees वगेरा कुछ भी नहीं लिया जाएगा तो यह आज की date पर आया है, RRB चंडीगर की website पर notice, आप चेक कर सकते हैं इसके लाबा जो हमारा RRB, ALP और technician का जो हमारा psychometric test होना था वो भी postponed हो गया है, 16 April 2019 होना तब वो भी postponed हो चुका है वो notice कल upload किया गया है तो आपको अगर कोई भी ऐसी fake news मिलती है, आप सीज़े से जाएए, RRB की website open करिए वहाँ पर आपको genuine information मिल जाएगी और ऐसी किसी भी information पर भरोसा मत करिए जब तक कि आपको genuine sources से कोई information नहीं मिलती है और कुछ पूछना जाते हैं तो आप comment करके पूछ सकते हैं So thank you very much and thank you for watching